Rafiganj शहर के डाक बंगला स्थित संगम हड्डी अस्पताल को डी एम के निर्देश पर चार सदस्यीय टीम द्वारा सील किया गया। डी एम द्वारा गठित चार सदस्यीय टीम में Rafiganj अंचलाधिकारी अवधेश कुमार सिंह, Rafiganj सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर अरविंद कुमार सिंह, Rafiganj थाना अध्यक्ष गुफरान अली और औरंगाबाद सहायक औषधि नियंत्रक अशोक कुमार राय शामिल हैं। थाना अध्यक्ष ने बताया कि संगम हड्डी अस्पताल में बीस जनवरी को पैर फ्रैक्चर के इलाज के दौरान मदनपुर थाना क्षेत्र के दुहली गांव की पच्चीस वर्षीय महिला पूजा देवी की मौत हो गई थी। इस मामले में मृतका के पति मंडल पासवान ने चिकित्सक को नामजद आरोपी बनाते हुए प्राथमिकी दर्ज कराई थी। चिकित्सक की गिरफ्तारी के लिए छापामारी संभावित ठिकाने पर की गई, किंतु गिरफ्तारी नहीं हुई। कल जिलाधिकारी के निर्देश पर अस्पताल को सील कर दिया गया। अंचलाधिकारी अवधेश कुमार सिंह ने बताया कि डी एम के निर्देश पर यहां जांच किया गया। जांच के दौरान पाया गया कि उक्त अस्पताल में ताला लगा हुआ है और डॉक्टर फरार है। अस्पताल के पूर्व दिशा और उत्तर दिशा में बने दरवाजे को सील किया गया। प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर अरविंद कुमार सिंह ने बताया कि अन्य अस्पताल वालों को भी कड़ी हिदायत दी गई है।